नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। पेंशन से जुड़ा हुआ एक और नया ताज़ा अपडेट latestnews आप सभी दिव्यांग विधवा वृद्धावस्था और कुष्ठावस्था पेंशन धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। सरकार की तरफ से पेंशन धारकों को एक बड़ा तोहफा दिया गया है। इन पेंशनर्स को अब हर महीने मिलेगी एक हज़ार रुपये पेंशन। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर एक हज़ार रुपये पेंशन अब सरकार लाभार्थियों के बैंक खाते में हर महीने ट्रांसफ़र करेगी। पहले पेंशन राशि बहुत कम थी, लेकिन अब एक हज़ार रुपये सरकार ने करने का यहाँ पर घोषणा की है। किसके माध्यम से ये घोषणा की गई है पूरी डिटेल वाइज में आपको जानकारी मिलने वाली है और किस राज्य की यह न्यूज़ है, यह खबर है, ताज़ा अपडेट है, सभी जानकारी डिटेल वाइज में आपको दी जाएगी। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए दोस्तों यहाँ पर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। पेंशन से संबंधित क्या आज की latestnews है, ताज़ा अपडेट है, वह आपको जानकारी दे देते हैं। देखिए दोस्तों, latestnews ये है उन पेंशन धारकों को जिनको अभी तक मालूम नहीं है, जानकारी नहीं है, उनके लिए latestnews है। मुख्यमंत्री चौहान सिंह यानी कि जो मुख्यमंत्री चौहान है, उन्होंने कहा है कि वृद्धावस्था पेंशन की राशि छह सौ रुपये से बढ़ाकर एक हज़ार रुपये करने की घोषणा की। मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के अनुसार यह बताया गया है कि भोपाल के इस्लाम नगर का नाम बदलकर जगदीशपुर कर दिया गया है। अब जैसे ही यहाँ पर यह नाम बदला गया था तो यहाँ पर, अ, सीएम को यानी कि जो मुख्यमंत्री है शिवराज सिंह चौहान, उनको यहाँ पर बुलाया गया था। तो उनके माध्यम से ही यह घोषणा की गई थी कि पहले हमारे प्रदेश में यहाँ पर छह सौ रुपये प्रतिमाह पेंशन दी जा रही थी दिव्यांगों को, विधवा महिलाओं को, तलाकशुदा महिलाओं को और वृद्धावस्था पेंशन धारकों को। लेकिन अब हम यहाँ पर चार सौ रुपये की पेंशन बढ़ोतरी कर रहे हैं। चार सौ रुपये की पेंशन बढ़ोतरी होने के बाद अब सभी वृद्धावस्था पेंशन धारकों को एक हज़ार रुपये प्रति महीना के हिसाब से हमारे राज्य सरकार द्वारा पेंशन दी जाएगी। ये लाभ उनके बैंक खाते में पेंशन का हर महीने ट्रांसफर होता रहेगा। केवल और केवल उन्हीं लाभार्थियों को पेंशन दी जाएगी जो यहाँ पर योजना के पात्र होंगे। बहुत से ऐसे पेंशन धारक हैं जो कि अपात्र पाए गए हैं हर राज्य में, चाहे आपका उत्तर प्रदेश हो, हिमाचल प्रदेश हो, उत्तराखंड हो, दिल्ली हो या हरियाणा हो, गुजरात हो, जो भी कहीं पर भी अपात्र पाए जाते हैं तो अब उन्हीं की पेंशन हमेशा के लिए बंद हो जा रही है। और जिनकी मृत्यु हो चुकी है लेकिन काफ़ी समय से उनके बैंक खाते में पेंशन राशि सरकार ट्रांसफ़र कर रही थी, अब ट्रांसफ़र नहीं की जाएगी, क्योंकि यहाँ पर डेटा एकत्र किया जा रहा है। केवल और केवल जो जीवित व्यक्ति हैं और योजना के पात्र व्यक्ति हैं उनको ही सरकार पेंशन का लाभ देने का कार्य कर रही है और भविष्य में उनको ही लाभ मिलता रहेगा। देखिए, यदि आप भी एमपी यानी कि मध्य प्रदेश राज्य के अधीन आते हैं और आप वृद्धावस्था, दिव्यांग, विधवा या तलाकशुदा में से किसी भी पेंशन का लाभ ले रहे हैं तो आपको भी यहाँ पर एक हज़ार रुपये सरकार पेंशन के दे सकती है। ये पेंशन राशि आपके बैंक खाते में सरकार ट्रांसफ़र कर सकती है। जी हाँ दोस्तों, ये जानकारी एक जो latestnews है ये एमपी के पेंशन धारकों के लिए है। जी हाँ दोस्तों, आप भी आपको पेंशन मिलना कब से प्रारंभ हो रही है अभी इसकी कोई भी पुष्टि नहीं की गई है और नहीं इसका कोई अभी तक शासनादेश जारी हुआ है। लेकिन यहाँ पर जैसे हमने आपको बताया जगदीशपुरा में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के माध्यम से ये घोषणा की गई थी कि अब हम अपने राज्य में एक हज़ार रुपये पेंशन यहाँ पर देने जा रहे हैं चार सौ रुपये बढ़ोतरी के साथ। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में निवेदन हम यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।